नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश कुमार चौधरी मैं आप लोगों के बीच आज हाजिर हुआ हूँ कि मेरे भाई है एक राज कमल यादव जो कि हर पाकिस्तानी को फेमस करने में लगे हुए मेरे समझ में यह नहीं आता है जो पाकिस्तानी जितने भी गन्डू है शब का वीडियो उठाए उठाकर वो फेमस करने में उनको लगे हुए वो क्या चाहते हैं कि वो votre हे मतलब हर पाकिस्तानी को जो हो फेमस करके ही रहेंगे या उनको क्या करना है हर पाकिस्तानी जो छोटे बड़े ituereya यूट्यूबर तो हम खेर कह नहीं सकते हैं इन सारे पाकिस्तानी के दलालों को क्योंकि ये जितने भी फेमस हुए ये राजकुमल भाई और हमारे यहां जितने भी छोटे बड़े यूट्यूबर हैं इन सबों के रिप्लाई के वज़े से ये फेमस होते गए ना यह कभी उनके बारे में बेडियो बनाते ना उनका रिप्लाई देते ना जो है यह कभी फेमस होते फेमस होने के बावजूद वो आपी को गाली देता है जबकि आपने उसको फेमस किया है फिर भी वो आपको गाली देता आप उसे मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि ना देते हो तो वो भी आप के बारे में कुछ नहीं कहेगा सांध बैठ जाएगा आप फेमस करने के चक्कर में जो है इन सब के वीडियो का रिपलाई देते रहते हो आप वो फिर आप ही को बाद में गाली देता है तो भाईया राजकमल यादब मैं आप से यह गुजारिश करू नहीं है न मजब है यह साले बस यह भाईया मैं आप से चाहता हूं कि ना आप किसी पाकिस्तानी के बारे में आप वीडियो गनाए ना उसका रिपलाई दे जरूरी नहीं है कि आप उसका रिपलाई देंगे उसको समझ मैं का इन लोगों का आपने कितने सारे वीडियो का र आगे समझ पाएगा, तो भाईया आप खुद फेहमस करते हो इन लोगों को और फिर वो बाद में आप ही को गाली देता है, तो भाईया ऐसा ना करे, मैं भी आपका भाई हूँ, इसलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है, मुझे लगता है कि शाइद आप समझ ने आपके पहाँ बनाने का आपके पास बहुत सारे ट्अपक है, आप किसी बी टॉपिक पर बेडियो बनाओ, किसी इंडियान के बाद में बनाओ, उनको फेहमस करो, ताकि जो है, आपका भी नाम हो, किसी पाकिस्तानी को फेहमस करके ड्маइची